Hello friends, welcome to our channel Ab Padhega India. हमने रेशियो एंड प्रोपोर्शन के और परसेंटेज के मोस्टली जो टाइप के क्वेश्चन होते हैं वो देख लिए हैं, लगभग हर टाइप के क्वेश्चन देख लिए हैं और उसके बनाने का तरीका हमने अलग-अलग तरीके से सीख लिया है। अब हम इसी में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं time and work चैप्टर को हम स्टार्ट करते हैं। अच्छा, time and work अगर हम लेते हैं, ये वैसे है काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक और बहुत ही फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इससे एग्जाम में, सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो हम इसे समझेंगे। Time and work के बनाने का तरीका एक तो ट्रेडिशनल मेथड हो गया, कुछ और भी जो हम जनरली बनाते आए हैं, पर उसके अलावा जो एक चीज़ है हम इसे भी कोशिश करेंगे कि हम इसे क्या से बनाएं, रेशियो एंड प्रोपोर्शन से बनाएं। मैंने आपको पहले भी बताया था कि मैं मोस्टली जो क्वेश्चन है उसे सॉल्व करवाया करूँगी रेशियो एंड प्रोपोर्शन के तरीके से, जो कि बहुत ही ईजी तरीका है। चलो अब हम time and work को अगर बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट इसका देखें तो क्या है। अच्छा आप ये बताओ, वर्क यानी कोई इंसान अगर काम कर रहा है तो उसका काम किस चीज़ पर डिपेंड करता है, काम कौन-कौन से ऐसी चीज़ है जिस पर डिपेंड करता है। तो काम एक तो कि कितने लोग मिलकर कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है, कितने दिन में कर रहा है उस पर डिपेंड करता है, कितने घंटों में कर रहा है उस पर डिपेंड करता है, और उस इंसान के काम करने की एफिशिएंसी कितनी है उस पर भी डिपेंड करता है ये। यानी कि काम डिपेंड कर गया मेन पर, मेन है तो सिर्फ ये मत समझना सिर्फ मेन, मेन, वुमेन, चिल्ड्रन जो भी हो, आ, उसके अलावा डे पर डिपेंड करता है कि कितने दिन में वो कर रहा है, आवर्स यानी घंटे पर डिपेंड करता है, और इफिशियंसी कितनी है उस पर भी डिपेंड करता है। ठीक है, आपने एक चीज़ तो ज़रूर पढ़ा होगा कि W equals to नहीं M one D one H one M D H, M D H formula तो बहुत ही फेमस है अपने Time and work के लिए, और ये वही चीज़ है, मैं बस इसका कॉन्सेप्ट समझा रही हूँ कि वो एम डी एच आया कहाँ से, ये है वही सी। तो अब आप ये बताओ, अगर work M D H E efficiency जो कि नहीं लगाता, पर इफिशियंसी ज़रूरी है क्योंकि मैं रेशियो प्रोपोर्शन के तरीके से बनाऊंगी तो इफिशियंसी तो मस्ट है। तो डब्लू जब प्रोपोर्शनल हो गया एम डी एच और ई का, तो हम इसे ऐसे कर सकते हैं, ए, अगर मान लो दो लोगों के काम की बात की जा रही है, कंपैरिजन की बात की जा रही है, तो इसे ऐसे लिख सकते हैं ना, इसको डब्लू को नीचे कर दिया, M one D one H one E one by W one equals to M two D two H two E two by W two, और वैसे ही कर सकते हैं इक्वल्स टू में थ्री फोर जो भी है ले सकते हैं ना। बेसिक कॉन्सेप्ट फ्रेंड्स, अगर हम कह ले Time and work किसी चीज़ पर डिपेंडेंट है तो एम डी एच पर, एम डी एच मसाले याद रख लो। आगे क्वेश्चंस देखते हैं। क्वेश्चन क्या है, Twenty men can do a work, see twenty men can do a work in eighteen days, eighteen working days, eight hours daily, then in what time thirty men can do that same work working six days daily. कह रहा है कि बीस आदमी किसी काम को अठारह अठारह दिन में पूरा करता है, जब वह एक दिन में आठ घंटे काम करता है, तो उसी काम को तीस आदमी कितने दिनों में पूरा करेगा अगर वह एक दिन में छः घंटे काम करता है। अच्छा आप ये बताओ, डब्लू तो सेम है ना, वर्क जो हो रहा है वो सेम है, यानी हम यहाँ पर एम डी एच वाली फॉर्मूला लगा देंगे। मैन पहले ट्वेंटी है, डे एटीन और eight hours equals to thirty days, thirty men days का संख्या निकालना है, सिक्स आवर्स कैलकुलेट करेंगे तो सोलह दिन आ जाएगा जवाब इसका। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Five men can do five times of a work in five days, then in what time three men can do three times of that work. अच्छा आप ये बताओ, वहाँ तो पहले वाले क्वेश्चन में वर्क बराबर था, पर यहाँ क्या है, वर्क चेंज हो रहा है ना, एक पाँच गुना काम कर रहा है और एक क्या कर रहा है, तीन गुना काम कर रहा है, तो दोनों में फ़र्क तो है ना। हम्म <clears throat> दोनों के फ़र्क को हम ऐसे देखते हैं, क्या दिया है, मैन दिया है, डे दिया है और डब्लू भी दिया है, ठीक है, तो बस, और दूसरे में मैन दिया है, डे नहीं दिया, डब्लू दिया है। Five into five by five equals to three into three by in three into D two by three, तो इसमें डी टू का वैल्यू यानी दिन का वैल्यू निकल जाएगा, पाँच हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, some men can do a work in sixteen days if eight men work more than work could have completed in ten days earlier, find initial number of men. अच्छा आप ये बताओ क्या कह रहा है क्वेश्चन, कुछ आदमी साठ दिन में किसी काम को पूरा कर सकते हैं, अगर आठ आदमी को और बढ़ा दिया जाए तो वो काम जो है दस दिन पहले ख़त्म हो जाएगा। यानी साठ दिन में अगर पहले ख़त्म हो रहा है तो अब कितने दिन में ख़त्म हो जाएगा, पचास दिन में ख़त्म हो जाएगा। तो कह रहा है कि इनिशियल निकालना है मेन की संख्या। अच्छा एक हम इनिशियल ले लेते हैं, एक फाइनल ले लेते हैं। इनिशियल साठ दिन में ख़त्म हो रहा था डे, और फाइनल पचास दिन में ख़त्म हो रहे हैं, यानी छः रेशियो पाँच है क्या में, दिन की संख्या में, है ना। तो आप ये बताओ W तो बराबर है ना, W बराबर M इंटू डी होता है, कोई दिक्कत? अगर डे का संख्या W जब कांस्टेंट है तो मेन और डे एक दूसरे का इनवर्स प्रोपोर्शनल हो जाएगा। याद करो आप रेशियो एंड प्रोपोर्शन के चैप्टर में बताई थी, है ना। तो W जब कांस्टेंट है तो D और M एक दूसरे का इनवर्स प्रोपोर्शनल हो जाएगा। जब दिन का रेशियो छः अनुपात पाँच है तो आदमी का रेशियो पाँच अनुपात छः हो जाएगा, क्या कोई दिक्कत? इनिशियल और फाइनल में आदमी का संख्या एक यूनिट बढ़ रहा है और एक यूनिट बराबर आठ कर रहा है, तो इनिशियल निकालने का रहना यानी पाँच यूनिट बराबर चालीस आदमी हो जाएगा। अगर बाद में कहता कि कितने लोग हैं तो छः यूनिट निकाल देते, अड़तालीस लोग निकाल देते। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, a man sells a TV and a radio at six percent, eight percent profit respectively. Sorry, main and उसका क्वेश्चन पहले हम देख लेते हैं, ये सब तो बाद में हम करे, करते रहेंगे। ओके, यानी कि एम डी एच डब्ल्यू इस पर जो रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं वो तो आपने कुछ देख लिए, आगे भी करवाएंगे, पर उस कॉन्सेप्ट पर तो कुछ क्वेश्चंस देख लिए आपने। अच्छा, अब कुछ और कॉन्सेप्ट्स हम समझते हैं। क्या कह रहा है कि a man can do a work in X days and B can do same work in Y days, है ना। Then A plus B यानी दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे। एक आदमी किसी काम को एक्स दिन में करता है और दूसरा आदमी उस काम को वाई दिन में करता है, तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे। ऐसा रहेगा तो जो मेन कॉन्सेप्ट है तो वो तो बता ही रखी हूँ, पहले भी बता रखी हूँ, रेशियो प्रपोर्शन में बता दी थी, परसेंटेज में बता दी थी, अभी भी बता दूंगी। लेकिन एक नॉर्मल सा ट्रिक आप याद रखो कि अगर इस तरीके का क्वेश्चन दिया रहे तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे, तो इसका हम क्लियर लिख देंगे एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई। ओके, अगला क्वेश्चन है कि अगर ए और बी दोनों मिलकर किसी काम को एक्स दिन में करता है और ए अकेला उस काम को वाई दिन में करता है तो बी उस काम को कितने दिन में करेगा। अगर ऐसा क्वेश्चन रह जाए तो हम क्या करेंगे, एक्स वाई बटा एक्स माइनस वाई, एक्स दोनों का एडिशन है और वाई अकेले का, तो एक्स वाई बटा एक्स माइनस वाई। ओके, ये कॉन्सेप्ट हम ध्यान रखेंगे, ये कॉन्सेप्ट ही है, ऐसे आपको ट्रिक के फॉर्म में मैं दे रही हूँ, पर इसका कॉन्सेप्ट मैं पहले ही बता चुकी हूँ क्वेश्चन सॉल्व करके, और आगे भी बता दूंगी, उसमें कुछ नहीं है, अभी आप इस चीज़ को समझ लो।
अब अगला क्वेश्चन है, A takes X days more than A plus B together and B takes Y days more than X plus B together, then A plus B together can do the same work in, okay, यानी कह रहा है कि A किसी काम को अग-, A plus B अगर दोनों जो मिलकर के जितने, अ, दिन में करते हैं उससे X days ज़्यादा टाइम ले रहा है और B Y days ज़्यादा टाइम ले रहा है, तो A और B दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे? तो A और दोनों मिलकर root under X Y days में करेंगे। ओके, ये हो गया, ठीक है। अच्छा फ्रेंड्स, इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड जो क्वेश्चंस आते हैं उसके लिए मैंने आपको ये ट्रिक बता दिया। लॉन्ग टर्म में भी पहले भी यूज मैं आपको समझाई हूँ, इसको पहले बनाकर दिखाई हूँ, अभी भी आगे भी किसी क्वेश्चन में बनाकर दिखा दूंगी, लेकिन आप इस कॉन्सेप्ट को एक बार समझो। बिल्कुल ट्रिक जो है ना, ट्रिक कॉन्सेप्ट से ही फॉर्म होता है, जो फाइनल रिजल्ट आता है वही चीज़ को हम एज ए ट्रिक ले लेते हैं, ठीक है। तो अग-, एक और पहले आपको कॉन्सेप्ट बताया जा चुका है और फिर से अगर ट्रिक बताया जा रहा है then आपको अच्छे से समझ में आएगा, फिर आपको इसमें रटने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपको कॉन्सेप्ट भी पता है, ट्रिक भी पता है, ठीक है। अगर सिर्फ आप ट्रिक के बेस पर चलते हो तो तब चांसेस बहुत ऐसा होता है कि थोड़ा सा ट्विस्ट ले लिया क्वेश्चन में तो आपको सॉल्व करना मुश्किल हो जाता है, लेकिन अगर आपको दोनों चीज़ पता हो तो बहुत ही ईजी तरीके से बहुत कम टाइम में किसी क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है। अब हम देखते हैं question, to do a work A takes 8 days more than A plus B together, ठीक है, and B takes 18 days more than A plus B take together, then in what time A can do the same work. यानी कि A किसी काम को करने में A plus B से 8 दिन ज़्यादा लेता है और B उसी काम को करने में A plus B से 18 दिन ज़्यादा लेता है, तो A plus B उस काम को करने में कितना टाइम लेगा? तो अभी बताया था ना, रूट एक्स वाई कर देंगे, तो रूट अंडर एक्स वाई कर दिया, ठीक है, 144 यानी कि 12 हो गया इसका आंसर। तो 12 किसका हो गया, ए प्लस बी का। तो ए का अगर निकालने का तो ए कितना दिन ज़्यादा ले रहा, 8 दिन, यानी 12 प्लस 8, और वही बी का रहता तो 12 प्लस 18 यानी कि 30 दिन। ओके, अगला क्वेश्चन देखेंगे, A can do a work in 20 days, B can do the same work in 30 days, and in what time A plus B together can do the work. तो बताया था ना ऐसे सेंस में एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई है ना, तो एक्स वाई बीस गुना तीस बटा दोनों का एडिशन 50, 12 दिन हो जाएगा जवाब। कितना इजी है ना सॉल्यूशन। अच्छा आप ये बताओ, अगर हम इसको सॉल्व करते, ऐसा तो है नहीं कि हम दो इसको ऐसे सॉल्व नहीं कर सकते थे, रेशियो एंड प्रोपोर्शन तरीके से सॉल्व तो कर सकते थे ना। कितना दिन ले रहा है, दिन है बीस और तीस, यानी कि टू इज टू थ्री। तो इसका इफिशियंसी याद है आपको, इफिशियंसी पर जो बताया था थ्री इज टू टू, ठीक है, थ्री इज टू टू हो गया इफिशियंसी, है ना। तो क्या करेंगे, ये देखिए आप, दोनों का एलसीएम छः आया था, छः और बटा पाँच, ठीक है, छः बटा पाँच जब ये ले लेंगे और उसके बाद ये देखेंगे,
फिर हम इसको देखेंगे कि ये देखो क्या क्या है इसमें, बीस हो गया, तीस हो गया, है ना। तो इफिशियंसी हम क्या निकाल लेंगे, तीन और दो दोनों मिलकर के ये एलसीएम निकालेंगे तो साठ आ जाएगा। तो साठ बटा इफिशियंसी क्या है, पाँच, यानी कि बारह हो गया ना। ओके, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन हो गया, A B C and D can do a work in twenty days, thirty days, forty days and sixty days respectively, then in what time they all together can do the work. Same चीज़ जो अभी बताया था मैंने आपको, वर्क इक्वल्स टू क्या होता है, टाइम और गुना इफिशियंसी। इफिशियंसी यानी एक दिन में जो काम करता है। तो यहाँ हम देखेंगे इनकी, देखिए ए बी सी डेज कितने ले रहे हैं, बीस, तीस, चालीस, साठ। एलसीएम निकालेंगे तो एक सौ बीस हो जाएगा, तो उनकी इफिशियंसी निकालेंगे, efficiency equals to total work divided by days, यानी छः चार पाँच तीन दो, टोटल करेंगे तो पंद्रह, टोटल काम एक सौ बीस और बटा पंद्रह, तीनों मिल चारों मिलकर काम कर रहे हैं ना, यानी आठ डेज हो जाएगा आंसर। ओके, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अच्छा हाँ, बहुत कंफ्यूजन होता है, जब मैं भी पढ़ाई करती थी ना, मुझे ऐसा लगता था ये क्या पाइप और क्या क्या वाला, ये सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन ये वाला पता है कब आपको होता था, जब स्कूल में थी, I think eighth ninth class में ये मैथ आया था, तो तब ऐसा लगता था क्या है ये पाइप ऐसा वाला, क्योंकि तब तो हम ट्रेडिशनल मेथड से बनाया करते थे। जब कंपटीशन का तैयारी करने लगी, जब हमें हमारे टीचर के द्वारा इजी मेथड बताया गया रेशियो के द्वारा, तो लगा कि हाँ चलो अब इसे बनाना इजी है। तो फिर से ये पाइप वाला क्वेश्चन हमारे सामने है। मुझे लगता है आप में से भी किसी लोग को पाइप वाले क्वेश्चन से थोड़ा सा लगता होगा कि ये है क्या, अगर किसी को लगता है तो प्लीज़ आप कमेंट में बता सकते हो। ठीक है, ये क्या है कि pipe A and B can fill a tank in twenty days and forty days respectively, fourteen minute respectively. Pipe, pipe C and D can empty the tank in thirty minute and sixty minute respectively. In what time all of them together can fill tank. Okay, यानी कि अच्छा आप ये देख लो,
कितना टाइम कौन सा ले रहा है, भर रहा है, खाली कर रहा है, this doesn't matter. पहले आप देखो कि कितना टाइम कौन कौन ले रहा है। सबका हमने अलग अलग टाइम लिख लिया, एलसीएम निकाल लिया, इफिशियंसी निकाल ली। इफिशियंसी के लिए total work divided by time, efficiency. अच्छा, जो खाली कर रहा है उसे हम क्या करेंगे, माइनस में, और जो भर रहा है उसे प्लस में ले लेंगे। ओके, तो अगर टोटल, टोटल वर्क तो यही है, टोटल इफिशियंसी निकालने की बात आए तो इन दोनों को जोड़कर इन दोनों को माइनस कर देंगे, ये तो खाली कर रहे हैं ना, तो टोटल आ गया थ्री। ओके, तो वन ट्वेंटी डिवाइडेड बाई थ्री यानी कि फोर्टी हो जाएगा आंसर, फोर्टी मिनट में खाली कर देगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे। A and B can do a work in ten days. A और बी किसी काम को दस दिन में कर सकते हैं और पंद्रह दिन में कर सकते हैं। ठीक है, both started working, then after what time B leave the work so that work completed in eight days. क्या कह रहा है, कह रहा है कि ए और बी दोनों किसी काम को करना स्टार्ट करते हैं और कुछ दिनों बाद बी काम छोड़ देता है। ठीक है, और ए उस काम को कितने दिनों में ख़त्म करता है, आठ दिनों में। ठीक है, तो निकालना है कि बी कितने दिन बाद काम छोड़ा। ठीक है, अब आप ये देखिए दस और पंद्रह इनका एलसीएम ले लेंगे तो तीस हो जाएगा, इफिशियंसी तीन और दो ले लेंगे। अच्छा, आप ये देखो, ये बताओ, ए और बी दोनों के साथ में काम करना स्टार्ट किया था, बी छोड़ा ना, ए तो लगातार शुरू से लेकर के लास्ट तक काम करता रह गया। ठीक है, यानी आठ दिन में ए कितना, एक दिन में अगर तीन काम कर रहा है ए, तो आठ दिन में कितना करेगा, चौबीस काम करेगा, कोई दिक्कत? टोटल काम तीस है तो तीस में से चौबीस घटाएंगे, छः बचा, और यही छः काम तो बी किया ना, बी एक दिन में तीन काम करता है तो छः काम कितने दिन में करेगा, तीन दिन में करेगा, तो कितने दिन बाद वो छोड़कर चला गया, तीन दिन बाद। अगला क्वेश्चन देखेंगे, A and B can do a work in ten days and fifteen days respectively. A started working, then after what time B join that so that work complete in eight days. Okay, अच्छा, इसमें उल्टा कर दिया, इसमें क्या कर दिया कि ए और बी इतने इतने दिन में कर सकते हैं, ए काम स्टार्ट कर दिया और कुछ दिनों बाद बी उसे ज्वाइन करता है तो काम कितने दिन में कंप्लीट हो जाता है, आठ दिन में। सेम प्रोसेस, पहले एलसीएम लेंगे और एलसीएम को टाइम से डिवाइड करेंगे तो ये टोटल वर्क हो गया ना, टोटल वर्क तो इफिशियंसी तीन और दो निकल जाएगी। ए क्या किया, ए आठ दिन काम कर रहा है ना, यानी चौबीस काम ए अकेला कर लिया, ठीक है, और छः काम जो है वो बी किया। तो छः काम बी कितने दिन में कर लेगा, एक दिन में अगर दो काम करता है तो छः काम तीन दिन में कर लेगा, कोई दिक्कत। टोटल काम अगर आठ दिन हो रहा है, छः तीन दिन काम कर रहा है, तो कितने दिन बाद वो ज्वाइन किया काम को, तो पाँच दिन बाद ज्वाइन किया होगा, है ना, पाँच दिन बाद काम को ज्वाइन किया। A plus B can do a work in thirty days, B plus C forty days and A plus C in sixty days. In then in what time A plus B plus C can do same work and A can do the same work. कह रहा है कि ए और बी किसी काम को तीस दिन में करते हैं, बी और सी चालीस दिन में करते हैं और ए और सी साठ दिन में करते हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, ए बी सी जो हम लोग अकेला लिखते थे ना, अभी साथ में लिख दिया, ये लिख लेंगे। अब इनका एलसीएम निकाल देंगे वन ट्वेंटी और इफिशियंसी निकाल देंगे, इतना हो जाएगा। अच्छा फ्रेंड्स, आप ये बताओ, ये अगर तीनों को हम दो ऐड करते हैं तो क्या आ जाएगा, टू टू टाइम्स ए आ जाएगा, टू टाइम्स बी आ जाएगा, two times C, two A plus B plus C equals to आ जाएगा चार दो आठ तीन ग्यारह, कोई दिक्कत है ना। तो A plus B plus C equals to eleven by two आ जाएगा, कोई दिक्कत, ओके। यानी A plus B plus C की एफिशिएंसी आ गई इलेवन बाई टू, तो टोटल वर्क यानी one twenty divided by eleven by two, two ऊपर जाएगा यानी टू फोर्टी बाई इलेवन, इतना दिन में वो काम कर लेगा। अब सिर्फ ए की बात अगर कह रहा है, सिर्फ ए का बात अगर है, तो आप ये बताओ बी प्लस सी की इफिशियंसी कितनी, थ्री बाई टू ना, बी प्लस सी की इफिशियंसी तीन और A plus B plus C की इफिशियंसी इलेवन बाई टू, तो बी की इफिशियंसी फाइव बाई टू हो जाएगा, कोई दिक्कत। सिर्फ सॉरी सिर्फ बी प्लस सी यहाँ है ना, तो सिर्फ ए की इफिशियंसी फाइव बाई टू हो जाएगा। Total work one twenty divided by five by two, जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा चौबीस दूना अड़तालीस दिन, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ समझ लो इस क्वेश्चन को सॉल्यूशन से आपको बता देती हूँ। अच्छा, मैंने एडिशन में गलत कर दिया क्या, सॉरी, मैंने, आप ये देखो चार तीन दो नौ होता है ना, मैंने क्या कर दिया इलेवन कर दिया। चलो कोई नहीं, मैं फिर से समझा देती हूँ। अच्छा, nine equals to two A plus B plus C, तो A plus B plus C equals to four by four point five, ये इसकी इफिशियंसी निकल गई, तो टाइम निकल गया एक सौ बीस बटा नौ बटा दो, इसको सॉल्व करेंगे तो एक सौ अस्सी बटा तीन इतना आ जाएगा कि इतने दिन में A plus B plus C उस काम को फिनिश कर लेंगे। अगला है कि ए उस काम को कितने दिन में करेगा। अगर A plus B plus C में से बी और सी का इफिशियंसी माइनस कर दे, ठीक है, तो ए का इफिशियंसी थ्री बाई टू आ जाएगा, तो उसको एक सौ बीस बटा तीन बटा दो यानी कि एक सौ बीस गुना दो बटा तीन सॉल्व करेंगे तो अस्सी दिन आ जाएगा जवाब इसका, है ना। ये देखो अगला क्वेश्चन है, A plus B plus C can do a work in thirty days, B plus C can do a work in forty days, then find in what time A can do the same work and B can do the same work. अच्छा आप ये बताइए, टाइम दिया है, सबसे पहले हमने क्या किया, एलसीएम निकाल लिया, एलसीएम निकाल कर हम क्या किए, इसकी इफिशियंसी निकाल लिए। अच्छा आप ये बताओ, अगर A plus B plus C की एफिशिएंसी चार है और बी प्लस सी की एफिशिएंसी तीन है तो ए की एफिशिएंसी माइनस करेंगे तो ए की एफिशिएंसी वन निकल जाएगा, यानी ए अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा, एक सौ बीस बटा एक दिन में, यानी एक सौ बीस दिन लग जाएगा। और बी अकेला कितने दिन में काम करेगा, बी का निकालने का रहा है ना, बी अकेला कितने दिन में काम करेगा। तो आप ये बताओ कि क्या हम ए का तो निकाल लिए, लेकिन क्या पॉसिबल है बी की इफिशियंसी निकालना? जब हम बी की इफिशियंसी नहीं निकाल सकते तो क्या हम बता सकते हैं कि बी कितने दिन में काम करेगा? बी प्लस सी जरूर बता सकते हैं कि कितना दिन में करेगा, लेकिन बी सिर्फ या सिर्फ सी कितना दिन में काम करेगा ये नहीं बता सकते। तो ऐसा क्वेश्चन जब भी आए तो लिख देंगे कि कैन नॉट डिटरमाइंड। ओके, अगला क्वेश्चन है, A and B can do a work in twenty days, thirty days respectively. A started working after five days, B join him. In what time they will complete the work? यानी ए बी किसी काम को बीस दिन और तीस दिन में कर सकते हैं। ए किसी काम को करना स्टार्ट करता है और पाँच दिन बाद बी उसे ज्वाइन करता है, तो निकालें कि काम कितने दिन में पूरा हो जाएगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जब भी ऐसे क्वेश्चन हो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एलसीएम निकाल देंगे टाइम का, उससे एलसीएम से एलसीएम टोटल वर्क हो गया, उससे इफिशियंसी निकल जाएगा तीन और दो का, ठीक है। अच्छा आप ये बताइए, ए और बी किसी काम को करना स्टार्ट किया, ठीक है ना, पाँच दिन करता है, उसके बाद क्या हो जाता है, ए और ए पाँच दिन तो अकेला काम करता है ना, तो पाँच दिन में ए कितना काम कर लेगा, एक दिन में तीन काम, तो पाँच दिन में पंद्रह काम कर लेगा, पंद्रह काम कर लेगा पाँच दिन में। टोटल काम साठ है, साठ में से अगर पंद्रह हटाते हैं तो पैंतालीस, और इस पैंतालीस काम को क्या करेंगे, ये दोनों मिलकर करेंगे ना, है ना। अच्छा इन दोनों की इफिशियंसी मिलाकर क्या हो जाएगा, पाँच, तो पैंतालीस काम को करने में इन दोनों को कितना टाइम लगेगा, नाइन डेज लगेगा। तो पूरा काम फिनिश होने में कितना टाइम लगेगा, नौ, इन दोनों ने जो मिलकर किया और प्लस पाँच ए ने अकेला किया, यानी चौदह दिन आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, A and B can do a work in twenty days and thirty days respectively, then they work for one day alternative, then in what time they will complete the work.
अच्छा आप ये बताओ, ए और बी काम को करना स्टार्ट किया, टाइम ये लग रहा है,
हाँ, हिंदी में मैं एक बार समझा देती हूँ। ए और बी किसी काम को 20 दिन और 30 दिन में क्रमशः कर सकते हैं। अगर वो अल्टरनेटिव यानी एक दिन छोड़कर दूसरा काम करता है, ठीक है, तो उस काम को ख़त्म होने में कितना टाइम लगेगा, जब ए काम स्टार्ट करता है तब और जब बी काम स्टार्ट करता है तब। अच्छा, आप ये बताओ, एक दिन ए काम किया, एक दिन बी काम किया, यानी दो दिन हो गया, टू डेज हो गया ना। और दो दिन में हमने एलसीएम निकाला, सिक्सटी हुआ, इफिशियंसी तीन और दो आ गया, सिक्सटी डिवाइडेड बाई ट्वेंटी, तो इसकी इफिशियंसी और इसकी इफिशियंसी, ठीक है, यानी कि दो दिन में सेट है ना, एक दिन, एक दिन में तीन काम, दूसरे दिन में दो काम, यानी दो दिन में टू डेज में फाइव वर्क हो रहे हैं, है ना। तो छः दिन में आप ये बताइए कि साठ काम है, दो दिन में अगर पाँच काम हो रहा है तो साठ काम होने में कितना टाइम लगेगा, साठ पाँच से डिवाइड करेंगे बारह, यानी कि बारह दूना चौबीस दिन, चौबीस दिन लग जाएगा ना काम होने में, ठीक है। ये हो गया इसका जवाब। अच्छा, अगर ये रहता कि बी पहले काम स्टार्ट करता है ए बाद में, तो भी यहाँ पर बारह पेयर ही बनता तो सेम डेज लगता। हाँ, चेंज होता है, मैंने इस क्वेश्चन को दिया है, मतलब कि चेंज कुछ ना कुछ तो फर्क होता होगा तभी ये दिया। आगे हम क्वेश्चंस देखेंगे, उसमें आपको क्लियर नजर आएगा कि ए, पहले अगर ए स्टार्ट किया तब क्या फर्क पड़ता है, पहले बी काम स्टार्ट करता है तो क्या फर्क पड़ता है। आगे क्वेश्चन हम देखेंगे, ए और B, A and B can do a work in thirty days and forty days respectively. A और बी किसी काम को तीस और चालीस दिन में कर सकते हैं, उस, उस काम को वो अल्टरनेटिव स्टार्ट करते हैं तो उस काम को कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा, अगर ए स्टार्ट करता है तो और बी स्टार्ट करता है तो। सेम चीज़ ले लेंगे, तीस और चालीस ले लेंगे टाइम, इनका एलसीएम निकालेंगे वन ट्वेंटी, इफिशियंसी निकालेंगे तो इनकी चार हो जाएगी, इनकी तीन हो जाएगी। अच्छा, अब हमारे पास कंडीशन आ गया, एक सेट तो बनेगा कि ए और बी दो दिन, टू डेज है ना, फिर ए बी है ना, ऐसे ही बनेगा ना, ए बी ए बी ऐसे, और एक सेट बनेगा बी पहले करेगा फिर ए, फिर बी करेगा फिर ए, ऐसे बनेगा। ओके, ऐसे बनेगा टू डेज का। अभी हम देख लेते हैं कि जब ए पहले स्टार्ट करता है, ए पहले स्टार्ट करेगा, दोनों में, दोनों की इफिशियंसी कितनी है, चार प्लस तीन सात, टोटल वर्क वन ट्वेंटी। अच्छा, वन ट्वेंटी को हम सेवन से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, आप ये बताइए। यहाँ देखिए सात से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा सॉरी सात सात से जब हम डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा सत्रह पूर्णांक एक बटा सात, यानी सत्रह हो गया। ये सत्रह पेयर जो है दो दिन का है ना, सात, टू डेज का सात है, तो सत्रह, सत्रह के लिए कितना हो जाएगा, चौंतीस दिन, thirty four days, thirty four days तक तो चलो ठीक है, सत्रह पेयर बन गया। अब कौन स्टार्ट करेगा काम, जो बचा हुआ काम है, मान लो कि सत्रह, सत, चौंतीस दिन तक हो गया, अब जो बाद बाकी बचा काम है वो जो स्टार्ट किया वो आ जाएगा ना उसमें नया में, है ना। यानी जो बचा हुआ काम है वो कौन करेगा, वो तो ए करेगा। तो बचा हुआ काम को अगर ए एक दिन में चार काम कर सकता है, एक दिन में चार काम कर सकता है, ठीक है, तो एक काम करने में उसे कितना टाइम लगेगा, एक काम करने में एक बटा चार दिन लगेगा। यानी टोटल डेज कितने हो जाएंगे, थर्टी फोर और plus one by four days, ये इसका आंसर हो जाएगा। अब दूसरा देखिए, जब बी स्टार्ट करेगा तो ऐसा ऐसा तो सत-, सत्रह पेयर बनेगा ना, सेवन पेयर्स, ठीक है। लेकिन उसके बाद हमारे पास कितना बच जाएगा, वही काम बच जाएगा, एक बटा एक काम बच जाएगा, एक बटा सात आ रहा था ना एक काम। अच्छा बी अब क्या करेगा, क्योंकि बी स्टार्ट कर रहा है, सत्रह पेयर कंप्लीट होने के बाद तो बी स्टार्ट करेगा ना, अगर फिर बचता तब ए करता। बी जब स्टार्ट करेगा तो बी एक दिन में, एक दिन में तीन काम कर रहा है, तो एक काम को करने में वो कितना, तीन काम अगर एक दिन में कर रहा है तो एक काम करने में एक बटा तीन दिन, यानी कि चौंतीस दिन तो ऐसे हो गया और प्लस एक बटा तीन दिन। ओके, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। A, B and C can do a work in twenty days, thirty days, forty days and their they work for one days alternatively in same order, then find the work. ठीक है, यानी पहले दो का हमने देख लिया, अब तीन का है कि ए पहले एक दिन काम किया, फिर बी एक दिन काम किया, फिर सी एक दिन काम किया, यानी ये पेयर थ्री डेज का निकल गया पेयर, कोई दिक्कत, थ्री डेज का ये पेयर निकल गया। अच्छा हम एक काम करते हैं, क्या क्या कर रहा है, बीस दिन, तीस दिन, चालीस दिन, एलसीएम निकालेंगे वन ट्वेंटी, इफिशियंसी निकालेंगे तो छः, चार और तीन हो जाएगा। ठीक है, यानी तीनों को ऐड करेंगे तो तेरह काम हो जाएगा। तीन दिन में कितने काम हो रहे हैं, तेरह काम हो रहे हैं, कोई दिक्कत, तीन दिन में तेरह काम। हम ऐसे करेंगे एक सौ बीस को तेरह से डिवाइड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, तेरह नमा सत्रह से, तेरह नमा कितना होता है, एक सौ सात होता है। ओके, एक सौ सात। अच्छा तेरह से डिवाइड क्यों किया भाई, मल्टीपल में हम चल लेंगे ना, कितना एक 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 दिन का कितना निकालोगे, तीन के थ्री डेज का हम एक पेयर बना लेंगे। तो एक सौ सात काम जो है सॉरी तेरह नमा कितना होता है, नौ तीन सत्ताईस, अरे मैं टेबल भी भूल गई, सॉरी सत्रह, हाँ से एक सौ सत्रह ना, ठीक है एक सौ सत्रह हो गया, तेरह नमा सत्रह से एक सौ सत्रह। तो अब आप ये बताओ एक सौ सत्रह हो गया है, टोटल काम एक सौ बीस है, तो बच गया कितना काम, तीन काम। और इस तीन काम को कौन करेगा, ए स्टार्ट कर रहा है ना, क्या पहले तो काम ए करेगा ना, ये तो हमने सेट बना लिया, लेकिन अकेले अकेले देखते तो वो टर्न ए का आता। तो अगर ए एक दिन में छः काम करता है तो तीन काम को वो कितने दिन में करेगा, एक बटा दो दिन में। ठीक है, कितने पेयर बन रहे टोटल, नौ, एक पेयर में तीन दिन, तो नौ तीन सत्ताईस दिन ना, नौ तीन सत्ताईस दिन, यानी सत्ताईस दिन हो गया नाइन ट्रिपलेट्स, और तीन वर्क को करने में आधा दिन टाइम लगेगा, यानी कि सत्ताईस और जोड़ एक बटा दो दिन। ओके, अगला क्वेश्चन हम देखेंगे। अगला क्वेश्चन है सेम टाइप का क्वेश्चन है, ए बी सी का दे दिया है, A started work and B and C together helped him. A started work and B and together helped him on every third days. ठीक है, समझे? Then what time they will take. यानी एक कोई काम स्टार्ट किया, ए कोई काम स्टार्ट किया, एक दिन किया, ए दूसरा दिन भी अकेला काम किया, और तीसरा दिन बी और सी हेल्प के लिए आ जाता है। ये कह रहा है ना, समझो आप क्वेश्चन को समझो। तीसरे दिन बी और सी उसके हेल्प के लिए आ जाता है, यानी दो दिन अकेला काम किया, तीन दिन का फिर से हम ट्रिपलेट्स बना लेंगे। आप ये बताओ बीस दिन, तीस दिन, चालीस दिन, टोटल एलसीएम निकाल लिए, इफिशियंसी निकल गया छः, चार और तीन। यहाँ तक तो अब कोई दिक्कत नहीं होगा क्योंकि आप लोगों ने बहुत बार इफिशियंसी निकाल कर देख लिया है। अगर छः, चार और तीन इसकी इफिशियंसी हो गई तो आप ये बताओ ए बी सी तीनों मिलाकर कितना हो जाएगा इफिशियंसी, छः चार दस तीन तेरह, ठीक है। और ए दो दिन तो अकेला काम करता ना, ए एक दिन में छः काम करता है तो दो दिन में अकेला, यानी छः प्लस छः और प्लस ये तेरह, यानी टोटल तीन दिन में जो काम होगा वो है छः दूना बारह और तेरह, यानी कि पच्चीस काम। तीन दिन में, तीन दिन के सेट में काम कितना हो जाएगा, पच्चीस काम। कोई दिक्कत? अच्छा, हमारे पास टोटल काम कितना है, एक सौ बीस काम है, एक सौ बीस काम है और पच्चीस के मल्टीपल में तो कह सकते पच्चीस चौका सौ, चार हो गया, चार पूर्णांक बीस बटा पच्चीस लिख सकते हैं। कोई दिक्कत? चार पूर्णांक बीस बटा पच्चीस लिखने में यहाँ तक तो आप लोगों को मुझे लगता है समझ में आ गया होगा।
ठीक है। अच्छा आप ये बताइए कि यहाँ क्या लिखा हुआ था, तीन दिन का सेट था ना, तीन दिन का सेट था, और ऐसा सेट कितना बन गया, चार बना था भाई, चार बन गया, यानी कि बारह दिन तो ऐसे हो गया। अब काम कितना बच गया, बीस। कोई दिक्कत? अच्छा बीस काम बच गया, सेट नहीं बन रहा है, तब क्या होगा, ए काम करेगा, ए काम करेगा, फिर ए बी सी काम करेगा ना, ए काम करेगा एक दिन में छः, अगले दिन छः, बारह, ये तो ए काम करेगा बारह, ठीक है। अच्छा इसमें से हम बारह घटा देंगे तो कितना बच जाएगा, आठ, यानी कि इसमें दो और जुड़ जाएगा, चौदह दिन हो गया। अब आठ काम को तो तीनों मिलकर करेगा ना, कोई दिक्कत? आठ काम और तीनों की इफिशियंसी कितनी है, तेरह, आठ बटा तेरह, यानी टोटल दिन कितना हो जाएगा, बारह पहले का, फिर दो यानी चौदह और आठ बटा तेरह। कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ समझ लेते हैं, अभी तो मैंने समझा दिया, इसमें बनाया हुआ सॉल्यूशन से समझा देते हैं। ये देखो पच्चीस इफिशियंसी, अब देखो पच्चीस, पच्चीस इफिशियंसी यानी one triplet equals to twenty five है, तो कितने ट्रिपलेट्स बन जाएंगे, चार ट्रिपलेट तो कंप्लीट बन जाएगा, बाद बाकी कुछ काम छूट जाएगा, है ना। चार ट्रिपलेट बनाने में बारह दिन लग जाएंगे, और कितना काम रह गया चार ट्रिपलेट छोड़ने के बाद, बीस काम बच गया ना। उस बीस काम को क्या करेगा, बीस काम को पहले ए करेगा छः दिन में, पहले ए करेगा छः दिन में, सॉरी छः काम, फिर सेकंड डे छः काम, तो बारह काम कर लिया दो दिन में, बारह पहले का दिन था और फिर दो हो गया। अब आठ काम बच गया, आठ को इनकी इफिशियंसी तेरह है तो आठ बटा तेरह इतना दिन हो जाएगा आंसर। ओके, अगला क्वेश्चन देखेंगे। A B C can do a work in twenty, thirty and forty days respectively. A started work and B and C help him every second day. पहले क्या था, ट्रिपलेट्स पर था, अभी सेकेंड डे जब हेल्प करता है, है ना, पहले सेम प्रोसेस एलसीएम निकालेंगे, एलसीएम निकालकर इफिशियंसी निकालेंगे। अब क्या कर रहा है, ए और A plus B plus C, A plus B plus C तेरह है, ए छः है, यानी कि दो दिन में, दो दिन में कितने काम हो गए, तेरह और प्लस छः, उन्नीस काम हो जाएंगे दो दिन में। कोई दिक्कत? दो दिन में उन्नीस काम, यानी ऐसे कितने पेयर बन जाएंगे, वन ट्वेंटी को नाइनटीन से आप करो डिवाइड तो छः, छः पेयर बन जाएंगे और प्लस कितने हो जाएंगे, छः एक्स्ट्रा बच जाएगा। ओके, छः पेयर बन गया, इसका मतलब बारह दिन तो सीधा सीधा हो गया। अब छः काम बच गया ना, ए एक दिन में छः काम करता है तो अगला टर्म तो ए का ही आ रहा है ना, और एक दिन में वो छः काम करता है यानी कंप्लीट कर लेगा, तो बारह और प्लस एक दिन यानी तेरह दिन हो गया। कोई दिक्कत? अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अच्छा फ्रेंड्स, आपको ये नहीं लगना चाहिए कि मैं फास्ट जा रही हूँ, बहुत ही इजी तरीका है और बहुत सारे क्वेश्चंस उस मेथड से समझा रही हूँ, तो मुझे लगता है कि ज़्यादा आपको ये नहीं लग रहा होगा कि फास्ट जा रही हूँ या कुछ भी। फिर अगर आपको फास्ट लगता है तो आप एक बार प्लीज़ बता देना मुझे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, A B C can do a work in ten days, twenty days, fifteen days respectively. They started working together but after two days A leave the work, ठीक है, and B leave three days before, यानी कि काम शुरू होने के दो दिन बाद ए काम छोड़ देता है और काम खत्म होने के तीन दिन पहले बी काम छोड़ देता है, ठीक है। Then find the time work will come, then in what time work will complete. Okay, कोई दिक्कत? अभी हम देखते हैं इन सारे बीच में एक, एक चीज तो तय है, ए बी सी कोई काम कर रहा है, ये क्या है, सॉरी, दो दिन बाद ए काम छोड़ देता है और काम खत्म होने के पहले तीन दिन पहले बी काम छोड़ देता है, यानी सी लगातार शुरू से लेकर अंत तक काम करता है। यही वाले क्लू को पकड़ना है, ठीक है। हर क्वेश्चन में एक क्लू पॉइंट दिया होता है, अगर आप उसको आइडेंटिफाई कर लेते हो तो बहुत इजी हो जाता है क्वेश्चन को सॉल्व करना। क्या दिया है, इफिशियंसी सबसे पहले तो हम देखते हैं टाइम क्या क्या है, दस, बारह और पंद्रह। एलसीएम निकालेंगे तो साठ हो जाएगा, तो इफिशियंसी छः, पाँच और चार निकल जाएगा। ए प्लस बी काम किए, तीनों मिलकर के तीनों की इफिशियंसी पंद्रह, तीनों मिलकर काम किए दो दिन, है ना, दो दिन बाद तो छोड़ देता है एक काम, एक काम को, तो दो दिन में तीस काम हो गया। अच्छा, बी प्लस सी काम किए कितना दिन, कुछ भी दिन काम किए हो, बी प्लस सी काम किए, और सी जो है वो बी तीन दिन पहले छोड़ देता है, यानी सी तीन दिन तो अकेला काम करेगा। सी अकेला तीन दिन में कितना काम कर लेगा? सी की इफिशियंसी चार है तो बारह काम कर लेगा। टोटल काम साठ है, साठ में से तीस और बारह यानी बयालीस काम हो गया, अठारह काम बचा। इस अठारह काम को बी और सी कर रहा है, बी और सी की इफिशियंसी नौ है तो अठारह काम को दो दिन में करेगा, है ना, अठारह काम को दो दिन में करेगा, यानी इसका भी डे निकल गया, तो निकल गया two plus two plus three यानी कि सेवन डेज। अगला क्वेश्चन देखिए, ए बी और सी किसी काम को छत्तीस दिन, चौवन दिन और बहत्तर दिन में करते हैं। They started the work but A left eight days before. वो काम करना स्टार्ट करते हैं लेकिन ए काम खत्म होने के आठ दिन पहले काम को छोड़ देता है और बी काम खत्म होने के बारह दिन पहले काम छोड़ देता है। तो काम खत्म होने में टोटल कितना समय लगेगा ये निकालना है, ठीक है। ये देखिए, पहले हम क्या करेंगे, सेम चीज़, पहले क्या करेंगे, उनकी इफिशियंसी निकालेंगे। एलसीएम छत्तीस, चौवन और बहत्तर है, एलसीएम दो सौ सोलह, इफिशियंसी छः, चार और तीन आ जाएगा, ठीक है। क्या कह रहा है क्वेश्चन, ए बी और सी, यहाँ देखो ए बी सी तीनों मिलकर काम स्टार्ट किया, इफिशियंसी तीनों की कितनी हो गई, तेरह, ठीक है। काम खत्म होने के बारह दिन पहले बी काम छोड़ देता है, ओके, और ए कितने दिन पहले काम छोड़ देता है, आठ दिन पहले काम छोड़ देता है, है ना। तो आप ये बताओ, रिवर्स में हम चलते हैं, मान लो A plus B plus C, A plus C है और सिर्फ सी है, काम मान लो खत्म होने के आठ दिन पहले कौन छोड़ दे रहा है, बारह दिन पहले बी छोड़ दे रहा है, बी छोड़ देगा यानी ए और सी काम करेगा, और आठ दिन पहले ए भी छोड़ दे रहा है, तो सी अकेले आठ दिन काम करेगा ना, ठीक है। और बारह दिन पहले, बारह दिन पहले कौन छोड़ रहा है, बी छोड़ रहा है, यानी कि ए और सी, इस वाले सी को अगर हम अलग कर देते हैं तो ए और सी दोनों मिलकर इकट्ठा काम कितने दिन किए, चार दिन काम किए, कोई दिक्कत, बारह दिन पहले छोड़ रहा है, आठ तो ये हो गया और चार ये, बारह दिन, ठीक है। तो ये दोनों मिलकर कितने, फिर टोटल कितने दिन में काम खत्म हुआ, क्योंकि इनका तो दिया नहीं है कि तीनों मिलकर कितने दिन किए। अच्छा आप ये बताओ, सी एक आठ दिन काम करता है ना, सी की इफिशियंसी कितनी है, तीन है, तो आठ दिन में ये चौबीस काम कर लेगा, ओके।
ए और सी, ए और सी की एफिशिएंसी नौ है और चार दिन काम करते हैं, तो नौ चौका छत्तीस, ये छत्तीस काम कर लेंगे। दो सौ सोलह काम, दो सौ सोलह काम में से ये दोनों को ऐड करिए तो वो आ जाएगा साठ काम हो चुका बारह दिन में। माइनस करेंगे पाँच एक, एक सौ छप्पन काम बचा, और ये एक सौ छप्पन काम ए बी सी तीनों मिलकर किया था। ए बी सी एक दिन में अगर तेरह काम करता है तो एक सौ छप्पन काम कितने दिन में करेगा? एक सौ छप्पन काम करेगा बारह दिन में। तो बारह दिन ये हो गया, चार दिन ये, बारह चार सोलह दिन, और आठ दिन ये, सोलह आठ चौबीस दिन। चौबीस दिन क्या हो गया इसका? चौबीस दिन आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया ना? ये रिवर्स से चलेंगे हम, है ना। ये देखिए चौबीस दिन आंसर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, A can do a work in twelve days, B plus C in fifteen days, and A is twice as worker as, as efficient good worker as C, then in what time B alone can do a work? हम्म, देखते हैं हम, ध्यान से देखते हैं क्या कह रहा है। ए और बी कितने दिन में? बारह डेज में। B plus C fifteen days में कर सकते हैं। अच्छा, इफिशियंसी दी हुई ना, ए और बी की इफिशियंसी, ए क्या है? ट्वाइस अ गुड वर्कर, यानी कि ए की इफिशियंसी दो और बी की इफिशियंसी एक दी हुई है। कोई दिक्कत? एलसीएम निकाल लेंगे सिक्सटी, इफिशियंसी निकल जाएगी। इफिशियंसी क्या हो जाएगी? यहाँ पाँच और यहाँ चार। कोई दिक्कत? ठीक है, ये तो इफिशियंसी निकल गई इनकी। ओके, अब कह रहा है कि ए जो है वो बी से दुगुना ज़्यादा इफिशियंट है, है ना। और ठीक है, ये एक कंडीशन दे दिया है, तो आगे हम इस पर सॉल्व करेंगे। यहाँ तक तो आप समझ गए होंगे, ठीक है, इससे आगे हम सॉल्व करेंगे। अब आप ये बताओ कि, सॉरी, यहाँ से देखो आप, एक मिनट, क्वेश्चन कुछ एरर हो रहा है क्या, कुछ छूट रहा है क्या? सॉरी, ये मिस्टेक हुआ था। ए ट्वाइस इफिशियंट है सी का ना, हम्म, तब सी का दुगना इफिशियंट। अगर यहाँ पर ए प्लस बी पाँच है, ठीक है, बी प्लस सी इतना है, हम अपने माइंड में सोचते हैं, यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा। अगर सी एक लेते हैं, सी एक लेते हैं तो बी तीन हो जाएगा, और बी अगर तीन लेते हैं, यहाँ से कैलकुलेशन करेंगे भाई, बी प्लस सी चार है, सी एक तो बी तीन, ओके, और बी अगर तीन तो ए कितना, ए दो, सारे इक्वेशन में आ गया, तो इंडिविजुअल का निकल गया, ओके, इंडिविजुअल का निकल गया। अब हम यहाँ से देखते हैं क्या कह रहा है, क्या निकालने का रहा है कि बी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा, ठीक है। अगर ए प्लस बी, ये देखिए कितने हैं, बी अकेला टोटल काम साठ, बी की इफिशियंसी तीन, तो बी अकेला कितने दिन में करेगा, बीस दिन में करेगा, कोई दिक्कत? देखते हैं अगला question. A B can do a work in twelve days and fifteen days respectively. They started working. A and B can do a same work in twelve days and fifteen days respectively. They started working together and after working two days, B leaves the work and A alone continue the work, and after one day C joined A and completed the remaining work in five days. Then in what time C alone can do the same work? एकदम स्टेप बाय स्टेप आप समझिए। ए और बी बारह दिन और पंद्रह दिन में कर सकता है। क्या कर रहा है, ए काम को स्टार्ट किया, ए और बी दोनों काम को स्टार्ट किया और आफ्टर टू डेज, दो दिन बाद ए अकेला उस काम को बी छोड़कर चला गया, यानी ए अकेला, यानी दो दिन इन लोगों ने साथ में काम किया, बी छोड़कर चला गया। A alone continue the work and after one days, यानी एक दिन ये अकेला काम किया, सी ए प्लस सी हो जाएगा, C joined A and completed remaining work in five days, पाँच दिन दोनों साथ में काम किए, तो निकालना है कि सी अकेला उस काम को कितने दिन में कर सकता है। यहाँ देखिए आप, टोटल कितना? सिक्सटी, इफिशियंसी पाँच और चार आ गया यानी नौ। एक दिन में दोनों नौ काम करते हैं तो दो दिन में अठारह काम किया होगा, दो दिन साथ में काम किया ना, दो दिन में अठारह काम किया होगा। एक दिन ए अकेले काम किया यानी पाँच काम किया एक दिन ए, कोई दिक्कत नहीं। अब आप ये बताइए यहाँ कितना हो गया, तेईस, ट्वेंटी थ्री हो गया ना, टोटल काम साठ है। अच्छा आप ये बताओ, पाँच दिन ए और बी सी अकेले का, साथ में काम किया यानी पाँच दिन में सिर्फ ए कितना काम किया, पाँच दिन में सिर्फ ए पच्चीस काम किया होगा, किया ना। तो जो बाद बाकी बचा काम है वही तो सी करेगा और वो भी पाँच दिन में, ठीक है। तो अब टोटल हम काम निकाल लेते हैं, कितना काम हो गया, पच्चीस पाँच तीस, तीस और अठारह अड़तालीस, साठ में से अड़तालीस काम, साठ काम टोटल था, साठ में से अड़तालीस काम हो गया, बारह बचा, और बारह काम को सी पाँच दिन में कर रहा है, है ना, बारह काम सी पाँच दिन में कर रहा है, यानी एक काम ये कितना दिन में करेगा, बारह बटा पाँच, ठीक है। इफिशियंसी इसकी कितनी हो गई, बारह बटा पाँच, यानी कि टोटल काम साठ और साठ को इसके इफिशियंसी से डिवाइड करेंगे यानी बारह बटा पाँच से डिवाइड करेंगे, पाँच यानी कि पच्चीस, यानी सी इस काम को कितने दिन में कर सकता है, पच्चीस दिन में कर सकता है। देखिए ये देखो step by step, A B plus C पाँच दिन किया, सी का क्योंकि दे नहीं रखा तो हमने क्या किया, ए अकेला हम पाँच दिन अलग से निकालेंगे और बी का अलग से निकालेंगे, सी का अलग से निकालेंगे, है ना। ए बी का इफिशियंसी जो है आठ, यहाँ देखो अभी जो सॉल्व किया हमने ऊपर में ये रेशियो से, ए बी का नौ है, है ना, ए बी का नौ है तो नौ गुना दो और ए का कितना है, पाँच है, ए का पाँच है तो पाँच अठारह, यहाँ हो गया पाँच, और यहाँ ए अकेला पाँच दिन और सी को तो हम अलग ही करेंगे पाँच दिन में, तो पच्चीस काम, इतना काम तो हो गया, बाद बाकी जो बचा वही तो सी किया, वो भी पाँच दिन में, है ना। यहाँ से निकालेंगे तो फोर्टी एट हो जाएगा, टोटल काम सिक्सटी है, फोर्टी एट माइनस करेंगे तो बारह, यानी बारह काम को सी जो है वो पाँच दिन में किया, तो इफिशियंसी कितनी हो जाएगी, बारह बटा पाँच, टोटल काम साठ, साठ बटा बारह और ये नीचे वाला पाँच ऊपर चला गया, पाँच, यानी पच्चीस दिन आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, A plus B can do a work in twelve days and B plus C can do a work in sixteen days, यानी ए और बी किसी काम को बारह दिन में और बी और सी उसी काम को सोलह दिन में करते हैं, ठीक है। ये दोनों पॉइंट जो हो गया, ये तो हो गया हमारा इफिशियंसी एंड वर्क निकालने के लिए एलसीएम लेकर के इफिशियंसी चार और तीन आ गए। यहाँ तक कोई दिक्कत? A started work and after five days B take over the work. A काम स्टार्ट करता है पाँच दिन तक, उसके बाद टेक ओवर, साथ में ज्वाइन नहीं किया, टेक ओवर यानी ले लिया उससे काम, तो बी ले लिया उससे काम and work for seven days and then C taken over the work and completed the work. C का दिन नहीं दिया हुआ है, हाँ सॉरी, सी थर्टीन डेज में। Then in what time each of them can do the same work. अच्छा फ्रेंड्स, इसे आप ऐसे कर सकते हो, यहाँ ए प्लस बी और बी प्लस सी दिया है ना, ए काम किया पाँच दिन, बी सात दिन, तो हम ऐसे कर सकते हैं कि ए प्लस बी पाँच दिन काम किया है ना, और जो दो दिन बचा उसे सी के साथ कर देते हैं, एंड बी प्लस सी दो दिन काम किया, अगर दो दिन इसके साथ काम किया यानी कि ग्यारह दिन सी अकेले काम किया, सी ग्यारह दिन अकेले काम किया, कोई दिक्कत? दिन ही तो मिलाना था, इफिशियंसी बराबर करना था, तो हम साथ में कर दिए। अब देखो ए प्लस बी की इफिशियंसी दी हुई है चार ना, एक, तो अगर ये पाँच दिन काम करता है तो बीस काम हो गया, और वही बी प्लस सी का इफिशियंसी तीन और दो दिन साथ में काम करता है यानी छः हो गया, छब्बीस काम हो गया, कोई दिक्कत? अड़तालीस में से छब्बीस काम हो गया, काम कितना बचा? बारह, ठीक है, बारह काम बचा ना, हम्म, और बारह काम को सी अकेले करता है, कोई दिक्कत? सॉरी ये बाईस हो गया ना, बाईस हो गया, बाईस काम को सी अकेले ग्यारह दिन में करता है, है ना, सी ग्यारह दिन में बाईस काम करता है, तो सी की इफिशियंसी कितनी हो गई? बाईस बटा दो, बाईस बटा ग्यारह, टोटल काम बटा टाइम, टाइम यानी कि इफिशियंसी दो हो गई। अच्छा सी की इफिशियंसी अगर दो हो गई, इस वाले इक्वेशन में आप देखिए सी की इफिशियंसी दो हो गई तो बी की इफिशियंसी वन हो जाएगी, और बी की इफिशियंसी अगर वन है तो यहाँ से ए की इफिशियंसी थ्री हो जाएगी, यानी ए की इफिशियंसी थ्री, बी की इफिशियंसी वन और सी की इफिशियंसी टू। इफिशियंसी जब निकल गया, टोटल वर्क दिया हुआ है, टोटल वर्क फोर्टी एट दिया है, तो कितने दिन में कौन काम करेगा निकल जाएगा, ए करेगा अड़तालीस बटा तीन यानी कि सोलह दिन में, बी अड़तालीस दिन में और सी करेगा अड़तालीस बटा दो यानी कि चौबीस दिन में काम हो गया। हम्म, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ये क्वेश्चन फ्रेंड्स इस लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन करेंगे क्योंकि बहुत ही लंबा लेक्चर ये हो गया और अभी time and work के क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, तो हम इस क्वेश्चन को इस लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन करेंगे। ओके, है कि सॉरी, इसमें क्वेश्चन कर रहा है कि to do a work A takes 3 times as long as A plus C. ध्यान देना आप, टाइम दिया है कि कितना 3 गुना ज़्यादा समय ले रहा है। हम्म, टाइम और इफिशियंसी का हम रेशियो अलग से लिख लेंगे, ठीक है। लगता है लास्ट क्वेश्चन सबसे कॉम्प्लिकेटेड एंड टफ क्वेश्चन होने वाला है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, देखते हैं। To do a work A B takes 3 times as long as A plus C, यानी बी और ए प्लस सी का इफिशियंसी सॉरी टाइम का जो रेशियो हो जाएगा वो तीन रेशियो एक हो जाएगा। Together and C takes twice of A plus B, C और ए प्लस बी का जो टाइम का रेशियो हो जाएगा वो दो अनुपात एक हो जाएगा, ठीक है ना, कोई दिक्कत? ओके, अब देखते हैं if all of them together can complete a work in 10 days, तीनों यानी सब मिल करके उस काम को 10 दिन में कर सकते हैं, तो अकेले अकेले वो कितने दिन में काम कर सकते हैं, यही क्वेश्चन कर रहा है ना फ्रेंड्स। आप एक चीज़ हमें बताओ, वर्क बराबर है, वर्क बराबर क्या होता है, वर्क इक्वल्स टू क्या होता है, एम डी एच होता था ना। हमारे पास क्या दिया हुआ है, इफिशियंसी दिया हुआ है और क्या दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है। वर्क जब कांस्टेंट है तो इफिशियंसी और टाइम एक दूसरे का इनवर्स प्रोपोर्शनल हो जाएगा। ये कांस्टेंट तो एक तो इस साइड आ जाएगा ना, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। यानी कि तीन अनुपात एक जब इनके टाइम का इफिशियंसी है, सॉरी जब टाइम का रेशियो है तो इनके इफिशियंसी का रेशियो एक अनुपात तीन हो जाएगा। वही दो अनुपात एक अगर टाइम है तो एक अनुपात दो इफिशियंसी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा आप ये बताओ, यहाँ पर टाइम को ऐड करने पर या इफिशियंसी किसी को भी ऐड करने पर 4 आ रहा है और यहाँ 3 आ रहा है, है ना। हम इसे बराबर करने के लिए क्या करेंगे, बराबर करने के लिए 3 से ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे, 4 से नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। वर्क तो सेम कर रहा है ना, आप देखो तो वर्क तो सेम हो रहा है, तो टाइम और इफिशियंसी दोनों मल्टीप्लाई करने पर हमारा इक्वल आना चाहिए ना।
तो हमने क्या किया, इक्वल करने के लिए थ्री से ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ऊपर वाला रेशियो तीन अनुपात नौ हो जाएगा इफिशियंसी का रेशियो, और वही इनका नीचे वाले का रेशियो चार अनुपात आठ हो जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। अब आप बोलो A plus B plus C उस काम को कितने दिन में कर रहा है, दस दिन में कर रहा है ना, ये एक कंडीशन दिया हुआ है, ठीक है। अच्छा चलो हम सेकंड के अनुसार से चलते हैं। सपोज सेकंड के अनुसार से अगर चलते, sorry according to first equation चलते हैं, तो A plus B plus C इसकी इफिशियंसी कितनी है, यहाँ देखो आप, इफिशियंसी कितनी है, चार है ना, तीन प्लस एक चार, इफिशियंसी चार है। अगर एक काम को वो दस दिन में करते हैं।